हाई लो फ्रेंड्स कैसे हैं आप लोग उमीद करते हैं आप लोग अच्छे होंगे आज फ्रेंड्स हम लोग लेकर आये हैं एक नया वीडियो ठीक है जिसमें 30 क्वेस्टन 30 मिनट में हम लोग डांग करेंगे जो कि बहुत इहीं इंपॉर्टेंट होगी सभी कंपेटिटिव एक्जाम्स के लिए तो हम लोग देर ना करते हुए आई स्टार्ट करते हैं 30 मिनट में 30 क्वेस्टन को कैसे डन करें ठीक है यह जो क्वेस्टन है आप हमारे यूट्यूब चैनल से जूड़ जाईएगा ठीक है और सब उमीद है कि सभी को जो है जोडने की कस्ट की एक जीन ठीक है पहला क्यात है कrok में लिखित मेς सब्वेस्टन की खारी पानी की जील है तो याद रखेगा है कि खाले पानी की जील यह होती है का हौन सा है घॉप्ण毛 फ्यप्यंक थि! वहा require टे इसले कि सरेइं से वोगें को वह वुकर को कुर्ण हो जोड़ती है तरए compress इस नोडम को लिए गार के लडाक शरेणी से प्लब घृरत को जोड़ती है किसकोतः डिप तो याद रखिएगा कि खारे पाणी की जील है आपको आप्सेंस के रूशार चार नंबर आप्सेंस और आपको नमर डी जिसका नाम है पैग्वांग जील यह भारत के लदाक से तिल्बत को जोड़ देती है इसकी लंबाई कि इतनी है 134 कि अगे पड़ते हैं लोग दूसरे में करता है कि निम्न मैंसे कौन भारतिया पेंक के पहले भारतिय गवर्नर थे तो याद कि भा कि बहुंक और पर जो की सबी बैंकों का बैंक है इसको माहा बैंक के नाम से भी जाना जाता है ठीक है हाना आर्वी आई सबसे पहले हम देख लेते हैं कि कौन भारतिये रिजर्व बैंक के पहले भारतिये गवर्नर थे सबसे पहले गवर्नर थे ठीक है और आपको मैं बता दू कि आर्वी आई की अस्थापना कभी थी आर्वी आई की अस्थापना देखते चलेंगे एक अपरेल 1932 ओर इसका मुख्याले है मुख्याले इसका मुख्याले कभ है मुंबई जब अस्थापना हो चुकी बगतिस में तो फिर इसके बाद जुदे इसको रास्ट्रिय क्रिट किया रास्ट्रिय करन ठीक है तो यहां से एक और याद रखिएगा कि आर्वी आई कर र तो याद रखेंगे साथ साथ बोई एक अपर 1932 इसका मुख्याले कहा है मुंबाई आर्वेक रास्ट्रिय करन हुआ एक उनिसो उन्चास को ठीक है ठीक है अगले कुस्च्चन की तीसरा कुस्च्चन है गांदी जी ने डांडी यात्रा प्रगांट कर तीक है तो गांदी जी ने डांडी यात्रा प्रगांट की ती नमक कानून तोड़ने के लिए इसका अप्सान ही होगा गांडी जी में डांडी यागा किसके लिए प्रगांट की तीक है नमक कानून तोड़ने के लिए ठीक है नमक कानून तोड़ने के लिए आपको हम बता दें ठीक बारह मार्च उन्हें सो तीस इसवी को जो है साबरमती आसरम कहा है प्रेंश गुजराद में साबरमती आसरम से 78 कितना 78 सहयोगी ठीक है कितने सहयोगिए के साथ अठब सहयोगिए के साथ डांडी यत्रा किये थे ठीक है और ठीक है जो अप्रेल नीसो तीज़़ई को कहां पहुंचे थे डांडी पहुंचे कर जो है यहाँ पर रहा है नमकाम को तोड़ा भाने है कि यहीं ही था कि हम जो है नमक को अपने खुद से निर्मित है शौदेशी नमक का विए जाए है और इसमें महिलाएं बढ़ कर हिस्सा लिए, क्लियर है? छिंग वार फिर से देख लेखते हैं, गांधी आत्रा जो नहुँ करें नमक कानुन तोड़ने के जिसी को साबर्मति आसरम शेमिने इस्टार्ट किया, अठरा-त्थ сवयोगियों के सपोर्ड से यह जो है दांडी प दावनी पहुंचे थे लगभग 385 किलो मेटर की दुझ नहीं ने तै कि थी ठीक है अब चलते हैं हम रोब चवता क्वेस्चन है इंडियान नेशनल आर्मी किसके दौरा बनाएगी थी इंडियान नेशनल आर्मी चार नदब क्वेस्चन है इंडियान नेशनल आर्मी जो है किस ने किया था एंडिया नेशनल आर्मी का गठन किस ने किया था तो तेश्जूल कितना तेश्जूल उनीसव फिन्स धिश्वी को तरह सब्सक्राइब कौन रास भिहारी बोस यह तखेंगा इंडिया नेशनल आर्वी का गठन किया 23 जून 1931 को रास विहारी बोस ने ठीक है टोकियो ठीक है कहां किया था टोकियो ठीक है टोकियो सम्मिलन ठीक है टोकियो सम्मिलन में रास विहारी बोस ने इंडिया नेशनल आर्वी का गठन किया ठीक है बाद में जो है सुवास चंद सभास्चंद्र बोस इसकी कमान किनोंने समझा ली पूछ देगा कि सकी कमान किनोंने समझा ली तो सुभास्चंद्र बोस एसकी बोस ठीक है इसके बात सबसे बड़ा महासागर कौन सा है तो आपको पता होगा कि विस्वका सबसे बड़ा महासागर प्रसांत महासागर है जो की इसी महासागर में कि विस्वका सबसे बड़ा महासागर कौन सा है प्रसांत महासागर ठीक है इसकी छेत्रफल की अगर बाट किया जाए तो 16.5 करोड ठीक है 16.5 करोड किलो मीटर एस्वाय है और याद रखिएगा कि सबसे विस्वका सबसे गहरा सबसे गहरा गर्थ कौन सा है मेरियाना मेरियाना गर्थ कौन सा है प्रेंट मेरियाना गर्थ जिसकी जो है गहराई है 11-0 32 या 33 कहीं कभी दिता है 11-0 32 या 33 मीटर ठीक है मेरियाना गर्थ है और आपको पता दे कि बीस्वका सबसे उंचा पहाड जो है माउंट एवरेस्ट है कौन है माउंट एवरेस्ट माउंट एवरेस्ट जिसकी उंचाई है अठासी सो पच्चास मीटर ठीक है और सबसे गहरा है आपका मीरियाना सबसे गहरा है मीरियाना गर्थ जिसकी गहरा ही कितना है 11-0-32-38-3 मीटर है तो आप बताइए कि सबसे गहरा गर्थ जो है 11-0-32 लगभग इसको 11-0-32 का सकते हैं और मेरी सबसे उंचा ही पर है मांट एवरेष्ट यानि 88-50 मीटर तो इसको हम 9 किलो मीटर का सकते हैं ठीक है 9 किलो मीटर आई कितना होगे 11 किलो मीटर तो आप ही बताइए कि 20 रुके सबसे उंचा परवर्थ और 20 रुका सबसे नीचा यानि गहरा हाना गर्थ के बीच दोनों कि बीच कुल लंगाई कितनी है तो 9 किलो मीटर यहां 11 किलो मीटर तो टोटल कितना हो जाएगा 20 किलो मीटर क्लियर है आगे बढ़े आगे बढ़ते हैं कहता है अगला कॉस्च्च्च अगला कॉस्च्च कहता है कि नियम निम में किसके परयासों से लिद्वा कुनर दिवा धनीयं अठाथ सोच छपन इसवी में पारित हुआ तो इसका एंसर हो जाएगा चट्ठा का राम इस्वर्चंद्र विद्यासर की सब्सक्राइब इस वर चन्र विद्यासागरिस का एंसल होगा ठीक है यह जो थे कलकत्ता के संस्क्रीट कॉलेज क्या जा रहते हैं यहां से क्वेश्चन बन जाता है कलकत्ता के संस्क्रीट संस्क्रीट कॉलेज के क्या थे आचार्ज ठीक है इन होने जो है लगभग लगभग एक हजार समर्थों को साइन कर वर ठीक है यह जो था आपका बिध्वा उनर विवाहद ने इसमें क्या होता था कि अगर एक वर जिसका पती है और एक समर्थों का साइन करा अगया दिमैंग शादि पर टेटेकर सनकेथा में वीरोधों के माईज को छाहिए तो इसमिद्येल तो याद रखेंगे कि किसके सहयोब से हुआ था तर लौड डल्हाओ जी लौड डल्हाओ जी ठीक है कितना में अठारा सो शक्तन है अगर बढ़ते हैं युटरा ग्राव करता है कि छीपको डॉलन निम्ट में से किसे समझनदें था और जले कि चीपको डॉलन जेनरली आपका जो है पौधे सरेक्षाण से होता है पौधा संरक्षन, पेडो की कटाई से समने था यह जिसके लेत्रीत वकरता थे सुन्दरलाल बहुभुना फिक है इस आंदोलन के नेता कौन थे सुन्दरलाल बहुभुँणा देख देखते हैं सुन्दरलाल résस्टी कहना ठीक है उत्राखण के चमोली है ना चमोली जिला में उत्राखण के चमोली जिला में स्टार्ट हुआ था ठीक है इसके नितित्व करता कौन थे सुंदरलाल पहबुना और आपको हम बता देख फूलो की जो घाटी होती है ठीक है फूलो की घाटी कहां पाए जाती है यहीं पा प्यश्य क्ताईं से उसमें क्या होता था कि भार मत्रा में पेड़ कट रहे थे तिक उसको रोकने के लिए महिला बच्चे बुड़े सभी मिलकर फेड़ों में चिपक जाते थे खैक है और चिपकने की बज़ा से ची अल्या पहले ब्यक्ति को काटो फेट पेड़ को काटो लेकिन ऐसा कुल करते नहीं थे इसलिए जो है पेड़ों की कटाई पर बहुत जहाद तक रोक लग गई रोक लगने के कारण क्या हुआ ठीक है यह पुरी तरह से बंद भूगया ठीक है आगे बढ़ते हुआ अगला कुस्चन है आपके तीपु सुल्당히के स्री रंग है तो locomoसर स्री रंग पाटम् ठीक है अगर टीपु सूल्तान का सासंका देखें 1782 से 1799, इसका सासंकाल था, यहा जो है तीपु सुल्तान हणा, इन्होने स्रियर्ण्पट्नम्स में एक स्वतनत्रता का विरिक्ष लगवाया था क्या लगवाया था तीपु सुल्तान में अपने सासंकाल तीपु सुल्तान्स में है यहां पर स्पर्य स्वर पछूशन हो राता है कि की से यूध्ध में इस में त्रिपुल सुलतान की जो राजधानी थी स्री रांग पत्नम उसको जो है अंग्रेजयों ने जीत लिया था तो यहां से यह रखेगा है 54 मैसुर मैसुर यूध चाथ आंग्ल मैसुर में ठीक है अंगरेजों ने स्री रंग पटनम को जीद लिया था, क्लियर आखे पड़े जाकता हैं आपके पड़ाई नहीं थी, तो याद रखिएगा कि हड़ापा के जो लोग थे, उसको लोहा की जनकारी नहीं थी लोहा की जनकारी नहीं थी, और हतियार में आपका तलवार की जनकारी नहीं थी, लोहे की जनकारी नहीं थी, और तलवार की जनकारी नहीं थी, अब आपको पता दे कि किस किस की जनकारी थी, तो सोना चाल्दी तामबा, सोना चाल्दी तामबा, ठीक है, सीचा, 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 सात वाहन सास को कि जो सिख्य को क्या करता था संसर ठीक है यहां तक कि यहां कासा यह सब की जानकारी थी यहां करता था लोगों जो है लोहा और तल्वार की जानकारी नहीं थी लेकिन सोना चानी तामा सीशा और गासा की जानकारी थी तो आपका एंसर को को घर्म अगर जाते हैं दस नमबर एक द किंग्स अस्पीच यहां रखेंगे फ्रिंट्स दख किंग्स बिटेंग्स सिनेमा है क्या है सिनेमा है आपका निर्देशक कौन थे याद रख लेंगे इसके निर्देशक थे आपका तोम हुआ इसके निर्देशक कौन थे तोम हुआ तोम हुआ तोम हुआ ठीक है और इसके लेखक कौन थे लेखक की बात करें तो लेखक थे देविड सीडलर डेविड सीडलर ठीक है अगर आप चाहे तो इस पीचर को देख सकते हैं कुछ खास नहीं फिर भी आप देख सकते हैं इसका जोए इंदी भर्जान आपको मिल जाए ठीक है मिर्देशा कौन थे टॉम हुआ लेखक कौन थे डेविड सीडलर ठीक है डेविड सीडलर आगे बढ़ते हैं की कम दिचिनित होता है वह रहेचे की जब स्वेथ क्रकास को जब से प्रकास को जो है अना प्रोजेक्सं किया जाएगा ठीक है इस टाल किया जाएगा है तो सबसे पहले आपको निखलेगा बैगनी बैगनी न रखर सबसे लास्ट में निकलेगा लग आप लोगों पता होगा बैजान या फिनाला ठीक है वीबी गयोर इसका जो सॉड्बॉन होता है ठीक है इसे पुरा साथ उगर निकल स्वेध प्रकार से कितने अलग निकलते हैं कौन को रंग नहीं निकलते हैं तो सफेध और नहीं निकलता है सुपेध। और काला को बाकी सब आपको एकने को मिल जाएंगे अब यहां पर नहीं बतादे कि सबसे जादा कौन रंग जो है काम भी सीजित होता है लाल क्यूंकि लाल रंग का जो तरन्ग डेजा है तरण्द अब यह तक तक आप लाल रंग जो है दिख जाएगा लेकिन बैगली ग्रेंग का तरंदेज होता है गुंचाली सो बिगरिया इंग स्ट्रॉम ठीक है यहां जो है बहुत दूरी तैय करने पर यह धुंदला हो जाता है पोजर हो जाता है क्लियर है तो आपका एंसर हो जाएगा लाद आगे बढ़ते हैं अगला कुस्चिन है आपका सबसे लंबा जीरित ब्रिक्ज कौन है बारान अंदर कुस्चिन सबसे लंबा जीरित याद रखेंगा कि सबसे लंबा जीरित जीरित ब्रिक्ज है आपका यूके लिप्टस यूके लिप्टस यह जो यूके लिप्टस है इतना लंबा सिधे भागता है इतना सिधे भागता है कि जो है न यह जो है पर इस्थितिकी के लिए गंदीर समस्या पैदा करता है क्यों क्योंकि जब यह सबसे ज़्यादा लंबा जाएगा ठीक है और अचानक जो है तेज हवाओं के कारण या फिर मौसम खराब होने के कारण यह अगर उपर से गिर्ड़ जाता है या फिर इदर इर्द गिर्ड़ कर जाता है जो कि जो है हमेसा के लिए हानिकारक सावित होगा यही इसलिए जो है सबसे हानिकारक सावित होता है याद रखेगा यूके लिटर्स का जो पौधा होता है एक दीन में एक दीन में साथ लीटर पानी सोख लेता है इतना लिटर साथ लीटर पानी सोख लेता है याद रखेगा कि यूके लिटर्स का जो पौधा होता है एक दीन में साथ लीटर पा का पर्यों पर्मूख अभ्यों जो होता है गोवर्ड डाइस्ट मिध्ये और भर का कॉण ननावाटक ग्स करना राते हैं घ्ला नगायस से चलने वाला 20 गोबअ गोबर से चलने वाला मिथेन गैस स्वयंत्र का जो अभिस्कार किया था कि अब देशाई में गोबर गैस स्वयंत्र का अभिस्कार किस ने किया गोबर गैस स्वयंत्र का विसकार किसे ने क्या था सीवी देशाई में ठीक है याद रखेंगे सबसे लंबा जीविद्व कौन है यूकलिक्तस जो की एक दिन में सार्टिटर पानी को सोक लेता है ठीक है और गोबर गैस का जो प्रमुक अभिव है कौन सा है नितेन गैस है ची गोबर गैस स्वयंत्र का विसकार कौन थे सीवी देशाई आपको हम बता दे कि अगर जो है भविष्य में इंधन खतम हो जाएगा तो भविष्य का इंधन किसे माना जाता है हाइड्रोजन को याद रखेंगे भविष्य का इंधन future of fuel के नाम से किसे माना जाता है हाइड्र परसेंट हाइड्रोजन होता है हिलियम आपको होता है 26.5 ठीक है बाकी जो है आने गयास होते हैं बाकी जो बचेगा 100% में से घटा लिजिएगा बाकी जो आने गयास होते हैं ठीक है तो याद रखना है कितना परसेंट से देखता प्रसेंट हाइड्रोजन 20.5 परसेंट आपको क्या होता है हिलियम होता है क्लियर है चलिए अब आगे बड़े जाते हैं हम दूश अगला कोश्यों है कि 20 के 30 परसेंट और 30 के 20 परसेंट का यह कितना होगा अगला कोश्यों है अगला कोश्यों है आपका 14 नमबर कि 20 का 30 परसेंट और 30 का 20 परसेंट का यह कितना होगा यहीं बोला है ठीक है आज देख लिप्त हैं रखेंगे का का मतलब होता है आपका गुना ठीक है और प्रतीसक का मतलब होता है बटा सो कितना होता है बटा सो अब देखते हैं 20 का 30 परसेंट तो 20 का मतलब होगे आपका गुना 30 परसेंट यानि 30 परतीसक का मतलब बटा सो ठीक है उसी प्रकार 30 का 20 परसेंट तो देखें 30 का मतलब होगे आपका गुना 20 परसेंट यानि 20 बटा सो का योग योग मतलब जो ठीक है आइए चिक करते हैं देखें 10 से 10 10 10 से 10 तीनना कितना होगे छे प्लस फीर देखें 10 से 10 परसेंट यानि दस बटा सो काट देंगे, तो ये हो जाएगा, साथ, हमको लाना है कितना, बारह आया कितना, साथ, तो option A मेरा, नहीं होगा, अब चले हैं, option B, B कहता है, आपका, बारह सव का, दस परसेट, याजने, दस बटा कितना, सो, एक जिरो से जिरो, एक जिरो से जिरो, तो ये कितना बजाएगा, आया 120 हमको लाना था 12 आया 120 अब आप्शन सी चलते हैं 1200 का एक परसेंट तो एक बट्टा कितना लिखेंगे 100 काट देगे 2-0 से 2-0 कितना आगे आगे 12 तो यही मेरा किया हो जाएगा एंसर ठीक है तो आपका एंसर कौन हो जाएगा सी ठीक है आज़े बढ़े आते हिं अगला कुस्चीन है आपका 15 ठीक है एक 2-10 पंधन मीनट में 3 भाग्टा था तो तैंक का बाकी बाग कितने समय बहरा जाएगा ठीक है तुकर अब देख़ेह कि 15 मिन चुका है तो, कितना भाग खाली होगा. तो, तीन भाग भर गया तो, тогда मैं से 4 जायगा, कितना होग 2, तो, 13 सुनल होगा को गया लै, यह चैस भाग भी में से सभाग कितना समय में भरेगा तो इसको फ्रेंट्स निकालने के लिए सिंपल यार रखेगे कि 15 मिनट जो दिया हुआ है उसको गुणा में डाल देंगे और अगला कोस्चन है आपका चार घंटिया पहले एक साथ क्वेश्टी है और फिर क्रम साथ आठ और नौ सेटेंट के अंत्राव में बज़ती है ठीक है घंटु में घंटियां कितनी बार एक साथ बज़ेगी और किस अंत्राव में घंटी वाला जबी भी पुरस्ण रहेगा तो आपको क्या करना है याद रखेंगे घंटी वाले पुरस्ण में सबसे पहले आपको लगुर्टा निकाल रहा है तो हमको दिया हुआ है छे साथ नौ का एलसियू निकाल लेंगी ठीक है आप लोग निकाल लेंगी लशाथ तो सबकों आता ही होगा अब लशा निकाल लेगा आपका लगुर्टा मायगा 504 लगुर्टाव कितना आघा पांसे चार अब देखिए बोला है कि घंटों में घंटियां कितनी बार एक साथ बज़ेगी घंटों में और यह जो पांसो चार आया है इस सेकेंड में तो एक घंटा में कितना सेकेंड होते हैं तो एक घंटा में और साथ मिनटेंट में साथ सब्सक्राइब करता है किसाओर वाले सिकों कि संक्या कितनी है आये करते हैं हम लोग करता है कि एक रूप्या हैं तो इसके लिए गुणा कर देंगे तो चार एकम कितना होगा चार पांट दूना कितना होगा 10 8 पचे कितना होगा 40 तीनों को हम लोग क्या करेंगे जोड़ देंगे और टोटल आपका दिया हुआ है 432 अब देखिए 40 और 10 50 अचार कितना हो गया आपका 54 कितना के बराबर हो गया 432 अब पूछ रहा है कि दो रूपय वाले सिकों की संख्या कितना है पांच पांच रूपय वाले सिकों की संख्या चार तो हम हुआ कितना है इस पांच जिसको फूछेगा उसको गुना कर देंगे और 1 14 होगा 36 है और आपको गया 37 और 40 अतीन तेता लिस्साब बहत्तर होगा नवाठे बहत्तर है ठीक है नवाठे बहत्तर कर जाएगा छे से काट दीजिए आठचा कर तालिस तो आठचे कितना मचे गए 40 ठीक है तो याद रखी है दो रुक्यों असी को कि संखे कितनी है है चांज सूर कह अगला सभ्यास करता है तो नंबर ठीक है कि एक इसी काम को कि इन ने कि इसеци और बी उसी को 25 dalि कि सबसे पहले कि इंडिक कर लिए जो का आ स्थित लगांशार के खिखान Sistera Sura dus weweise के यहां से निकालें हैं यहां से किक निखाना दीन में कितना काम करेगा और ली कफिस खता निकालने के लिए सो में विड्से बागतें तो बीस पच्चे सथ और और 25 convenience में भाग देंगे 25 चर्वग्वा सब इसका मतलब कि एक दिन का हुग्छ नो कि एक दिनने पांच काम करेंगा और और वीं एक तीन में चार्ड ना करेंगा ठीक है तो अब कहता है कि जोनों एक साथ मिलकर तो कितना दिनन करें ड junior ten जेना एक कामं करें और फिन सी अकेले स्टकर करें डाइन तर शेस करें डाइने दिन मेंं पांच दिन करवाना है दस दिन करवादी तो दस नव कितना नवे काम पुरा होगे कितना काम बचा हुआ है फूटा पांपो तो सो था सो में से नवे काम पूरा होगे कितना काम सेज बचा हुआ है तो सेज का मापना सो में से नब्वी जाएक हाई कितना दस काम है अब C के चांटा निकालेंगे जब सबन सेजि नंचार्टै क्या करें कि कहां धिर तो आइए हम बब देखे लिखते हैं प्रति दिर नेकरी कि एक दिर्ण है एक डिर्ण कीतना काम करें दिन कि शरू को कितना है सों कीला ये का ककाम है पांच बीका काम चाहरा काकम एक तो पांच आखना होए एक काटने के किकना दीन होगा है तो होगा एंसर है कि नहीं आरके बड़े जाफके है नहीं हुआ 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 है आरद देखे अगला कुस्टन है आपका इस नमबर रूट अंडर एक्तालीष माइनस रूट अंडर एकरीष माइनस प्लस लुट अंडर नौब आज देख लगते ठीक है अब देखें जब भी इसको हल करेंगे तो अप्रोब जो है न दाइंग परभग से याद रखेंग के जब भी इस प्रष्ण पहल करेंगे तो यह वर पर नूँन का ब्रस्ट का अधिक आइए रहते हैं तो नौ का बर मूल कितना होता है तीन होता है अब देखिए 19 में से माइनस है तो 19 में से पीन घटा देंगे तो 16 होगा ना 19 में से तीन घटांगे शोला तो आपका 36 जो लास्ट में आएगा वही आपका क्या हो जाएगा आपका आज बड़ जाते हैं अगला कुस्चन है 21 चार के पावर साथ गुने चार के पावर पांच गुने चार के पावर चो गुने चार के पावर चार का लास्ट बताएं ठीक है लासा नहीं का मैं याद रखेंगे ठीक है बता देते हैं आपको कि लासा जो होगा जिसका जिसका घात घात मतलब पावर ज जिसका घात बड़ा होगा वही लॉसर होगा ठीक है और मासा में जिसका घात जिसका घात पावर छोटा होगा तथा प्रस्थ्रा को समी योगा है अना संविल वोकां वही उत्तर होगा है अब यहां देख लेते हैं यहां प्रस्थ्रा आपका दिया हुआ है इसमें देखें चाहर आपका जो है आठारिक करते है अधार तो सब का बराबर है पावर देखिए सबसे ज्यादा पावर किसका है इसका है साथ है और इक किसका है अधार किता है चार तो सब में सामिल है लेकिन सबसे ज्यादा बेस किसका है सब से जाब पाउर किसका है ? साथ का है इसलिए आपका एंसर के तबह जाएगे चार के पाउर साथ तो इसका एंसर क्या होगा ? चार के पाउर साथ चार है आद ए? ठीक है ? अगब बंदे अगला कोश्यों है आपका 22 पता है कि X-square minus 7x plus 10 बड़ावर 0 बड़ावर को है इतना कमान हमको बताना है कि क्या होगा इसके पहले क्या चीन है plus है तो हम क्या करेंगे कि इसको ऐसे दोड़ेंगे कि जोड़ने पर हमको आना चाहिए कितना हमको आना चाहिए साथ अना चाहिए सद्खें यहां पांच लेलाते हैं तो देखें तो पांच अदू चुकि प्लस है तो पांच दू जोड़ने पर क्या होना चाहिए साथ आगे ठीक है और गुना करने पर दस आगे देखेंगे यह ओला टरफ में कि माइनस है तो माइनस है तो दोनों तरफ माइनस होगा तोनों तरफ माइनस ठीक है अब आपको हम बताएं कि अगर हम डिटेल्स बनाएंगे एसको ठीक है तो दोनों माइनस में होगी लेकिन अगर बराबर के बाद अगर लेँ जाएंगे ठीक है कि इसमें मेंहों पलस में तो याद रख historically dog आगे माइनस होगा तो दोनों तरफ माइनस सटेंगे और अधमन एं है आप इसको दो पांच भी लिख सकते हैं या फिर पांच दो भी लिख सकते हैं अगला कोश्चन है कि किसी संक्या के छोगुने से जब पांच घटाया जाता है तो उत्तर उसी संक्या के संक्या आपका है अब संक्या के छोगुना बुला है तो एक्स का छोगुना चोग देंगे और जब पांच घटाया जाता है तो पांच को घटा तो उत्तर जो आ संक्या की संक्या तो एक्स माने तो एक्स के टिक है दूबुने दूबुने यह न की दू से साथ अधीक दू प्रस जाएं चेंगे छोब एक सबूसें माइनस अपला साथ तो अदर यह जाएगा था उल्भार्ट यह जाएक ऊड़ा तो ćैट्लो करें तो चाहलत उसें neste संख्या 3 हो गया अब जैसे पाता है उसको लेके चलिए तो तो उत्तर उसी संख्या कितना था संख्या 3 था के दू ने तो दू से साथ अधीक है तो साथ हना चप्तरी 18 में से पास गया 13 बराबर तीन दूनी 6 में साथ 13 बराबर तो आज LHS बराबर RHS इससे सावी तो तक या पैंसल कितना होगा तीन होगा क्लेर है देखिए 24 नंबर कहता है आपका टोटल 24 में कुश्यन है कि 2 3 5 7 17 17 देखिए 2 में एक जोड़ेंगे तो 3 होगा 3 में दो जोड़ेंगे 5 होगा और फिर यहां 4 जोड़ेंगे तर्न न हो जाए है तर्षार होगी तो ऐसे जाएगा आंगे बड़ जाते हैं 20 करता है कि एक देल गाड़ी पस्चिन विशा की ओर जा रही है दस किलिमेटर चलने के बाद बाइग और मुर जाती है तता पुना 25 किलोमिटर जाने के बाड़ वबाय मोड जाती है तो बताएं ये रेलगाडी से निकलने वाला धुमा अब किस दिशा में जा रही है यदि हवा की दिशा पूरब की ओर हो अगर रेलगाडी विदूत हो यह तो कुछ बनाने वाला थाई नहीं अगर विदूत रे क्यों क्योंकि विदूत विदूत रेल गाड़ी में भुवा नहीं होता है ठीक है आगर बढ़ते हैं 34 कि कहता है कि निमलीकित आरेक में रिक्त अस्थान पर कौन सी संख्या आएगी है ना देखिए जो की आपको कुस्चन दिया हुआ है ठीक है कुस्चन के कॉर्डिंग आ आते हैं कि आपका साथ है कुस्चन मारक है ठीक है 15 है 135 है 27 है यहां पर 27 होना चाहिए दिया हुआ हुआ है कुस्चन में वहां पर तोड़ा डाउट है की और इस ठीक है आई देख लेते हैं इसका एंसर क्या हो जाएगा कि इसका एंसर देख लेटे हम बूआ है देखे तो साथ में अगर 3 से गुणा करते हैं तो सतरीका 21 है 15 में अगर साथ से गुना करते हैं तो पंदरह सतरीक पचूतल से एन जिए 100 कितना है 5 होते है हाना ठीक है क्लिरर है हाना तो आपका एंसर क्या बना रहा है है 26 का वी 100 ठीक है, हाना, प्लेश रहे ज़्यिए सा तरीका एकरश तीनावाब़ 27 पंदरःआवा 25 पंदरःओ नावा 25 से 27 पंदरःओ 27 पंदरःःओ 25 से लगल 15 अगे बढ़ जाकते हैं 27 और टक्रिंख्ला को पुरा करें आये देखते हैं आपका तेयर रख़ा है के जे आई के जे आई के डूबल है आई फिर है आपका के जे आई सबस्क्राइब भी घंट अब देखी तो पहले इसको गी लेंगे एक दो ती चार पांच छे साथ 8 9 10 11 12 13 14 15 16 अब 16 को कैसे तोड़ेगे तब 16 को तोड़ेगे दो से दो से भाव लग जाएगा हना चार से भाव लग जाएगा बार्ट से भाव लग जाएगा और वोस्च थे हैं तो दिष्ट कि और मैंशी कर रहे हैं और तो आपका एंसर क्या हो जाएगा एंसर आपका नमडर दी हो जाएगा आई जे आई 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 जे आई आई जे आई एक आपका क्या है ठीक है आगे बढ़ जाते हैं हाइस हाइस करता है कि सब्सक्राइब के नुसार सजाना है पहले हम लीख ले आई एं एक लिए पाहला है आई एन एच ए एल ए आर इंहेलर दूसरा है आई एन आई एम एम आई टी एविए लिए ठीक है तुसरा है आई एन एच ए एच ए एच ए बी आई बी आई टी ए एम टी ठीक है चोथा है आई एन जी ए एन यू ओ यू एस अच्छवा है आई एन एच ए डी आई एज ए टी को एच ए ए एं से ए एज़िए आई आये चेक करते हम लोग क्या इसका सेज्य उख विए जो सब्स कोमन है जो अच्छा सब्सक्राइं पहले इसको कॉमन आई इस सब्सक्राइब सबसे पहले कौन आता है तो सबसे पहले इसमें कौन आता है तो इसके बाद कौन आता है तो देखिए एच कहेगो है तीन कि इसी में दोसरा तीसरा चौन था कोई भी हो सकता है तो फहले एक से चलें के तो देखिए एक कौन हो गया दोस्ता हुआएगा और यह प्रहते हो जाना जो आप फोड़े थे हना जो आप फ्होड़े थे इस वाला उसको देख लेंगे वाल के कावई है और जो छूट गया उसको पाच्वा में डाल दोगे तो पहला अस्थान पर क्यावा नंबर है चौथा चार होगा फिर दूसरा अस्थान पर तीन हो जाएगा तीसरा अस्थान पर आपको होगा पहला चौथा अस्थान पर होगा पच्वा और पाच्वा अस्थान पर आपको ह कि आगे बढ़ जाएं कि अगला है 29 29 कहता है कि यदि दर्बं परति में बताए जब कि 730 गड़ी में कितना हो रहा है भी या गड़ी मोरा साथ बचके 30 में याद रखिये गया कभी भी दर्बं परति में कहेगा तो हमेशा याद रखेगा कि 11 बचके साथ में से घटा देगे अब देखिया 37 दिया हुआ है तो 11 साथ में से घटा देगे साथ जीरो का जीरो छो में से तीन गया तीन गयार में से साथ गया चार बचके 30 में क्लेर है चलिए आगे बढ़ जाते हैं आगे है अपका 30 में तेखें थे तिस जब वन वाट आए निकाला है आए देख लाएं सिम्पल सी बात है देखिए सब को एस्क्वार कर देखिए तीन एस्क्वार दो एस्क्वार और चाहर अब सवाइब दोनुो natata CH चर्ष उल्थेच चा永ग पर oportun पकर के ऑसी प्रetos कौइब दोनी चाहा जाचे चसुख्वयर तो 16, 9, 4, 25 उसी प्रकार इसको देख लिए 3 स्क्वार, 6 स्क्वार, 5 स्क्वार, 4 स्क्वार तो दिनती आई 9, 6, 6, 36, 25, अच्चोगा 16 इसको अगर जोडते हैं वो देखे तो तो उमीद करते हैं आप लोग का सॉलूसन आप लोग को समझ में आया होगा एसी प्रकार सॉलूसन आप लोग को मिलते रहेंगे ठीक है हमेशा जुड़े रहें ठीक है बहुत दिनों के बार वीडियो अपलोड किया रहा है ठीक है आगे से ऐसे ही अपलोड होते रहेंगे और आप हमारे चैनल से जुड़े रहें बने रहें और पुसिस करें पुस सके तो सेर करें लाइक करें सुब्सक्राइब करें